दोस्तों, अगर आपके भी घुटनों में पानी भर गया है, घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है, नसें ब्लॉक होना शुरू हो गई हैं तो आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पावरफुल साबित होने वाली है, क्योंकि इससे ना आपकी जो बंद ब्लॉक नसें हैं वो एक झटके में खुल जाएँगी, घुटनों के जितने भी दर्द हैं वो दूर हो जाएँगे, चाहे सूजन आ गई हो या फिर पानी भर गया हो। अगर आपके पैर में दर्द है, पैर में जलन होती है, एड़ियां फटती हैं, एड़ियों में दर्द रहता है और कभी-कभी तो दर्द इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि रात में हमें नींद भी नहीं आती है और जब नींद नहीं आती तो कई तरह की बीमारियां भी हमें घेर लेती है। तो इन सारी परेशानियों से आपको एक बार में ही छुटकारा मिल जाएगा। इतनी ज़्यादा यूजफुल, इतनी ज़्यादा पावरफुल आज ये रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो बहुत ही यूजफुल है, एंड तक जरूर देखिएगा। स्टेप बाय स्टेप मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से समझाया है और अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से आज की इस रेमेडी को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, आज की जो रेमेडी बाबा जी की मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और आप एक बार इसको यूज़ करेंगे ना तो आप देखेंगे कि घुटनों के दर्द में आपको इतना ज़्यादा आराम महसूस होगा कि आपको महंगी महंगी दवाइयाँ या फिर महंगे महंगे जेल ट्यूब वगैरह लगाने पर भी नहीं मिलता होगा। और इस रेमेडी को तैयार करने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर ली है हल्दी और ये कच्ची हल्दी है, आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से ये मिल जाएगी। अगर आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तो यहाँ पर जो किचन की हल्दी होती है उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि आप कच्ची हल्दी ही लें क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इसको देखिए इस तरह से मैंने टुकड़ों में यहाँ पर कट कर लिया है और इसके बाद देखिए अगली चीज़ लेंगे हम यहाँ पर अदरक। अदरक दर्द को खींचता है, इसकी तासीर गर्म होती है, हल्दी की भी तासीर गर्म होती है, इसीलिए घुटनों के दर्द के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद रहती है। बस इसे बनाने का तरीका आप अच्छे से देख लीजिए, जान लीजिए। ये देखिए मैंने क्या किया है, इसको भी इस तरह से देखिए कट कर लिया है। अगर आपके पास यहाँ पर अदरक नहीं है तो आप जो सौंठ होती है, अदरक को सुखाकर उसका पाउडर होता है ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए दोनों चीज़ों को मैंने यहाँ पर ले लिया है। तीसरी चीज़ हमें यहाँ पर लेनी है काली मिर्च। तो दोस्तों इसी के साथ ही हम यहाँ पर एक चीज़ और लेने वाले हैं, वो है यहाँ पर लौंग। लौंग जो होती है दर्द में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है। आपने देखा होगा जब हमारे कहीं भी दर्द होता है तो लौंग का तेल हम इस्तेमाल करते हैं। तो वही बस प्रोसेस हम यहाँ पर करने वाले हैं। लौंग ले लीजिएगा दो से तीन और दो से तीन दाने ही यहाँ पर आपको काली मिर्ची के ले लेने हैं। अब देखिए इन सब चीज़ों को हमें क्या करना है, अच्छे से पीस लेना है। तो आप चाहें तो मिक्सी में डालकर पीस लीजिए या फिर कोई सिलबट्टा वगैरह हुआ आपके पास छोटा सा तो उस पर डालकर इस तरह से इसको घिस लीजिए या खलबट्टे में डालकर अच्छे से इसको कूट लीजिए। ये सारी चीज़ें जब मिक्स होकर आपस में मिलेंगी दोस्तों तो ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल एक रेमेडी बनके तैयार हो जाएगी।
तो इसे दोस्तों हम दो तरह से यूज़ करेंगे। तो देखिए दो जगह पे मैं क्या करती हूँ ना, इसको निकाल लेती हूँ तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ और थोड़ा सा यहाँ पर मैं साइड में हटा कर रख दूंगी, इसे हम दोबारा से यूज़ करेंगे। तो पहला तरीका आप जान लीजिए, इसको आप किसी भी इस तरह के चमचे में रख लेंगे। अब इसको इस तरह से रखने के बाद दोस्तों इसके अंदर हम डालेंगे तेल। तेल आप यहाँ पर सरसों का ही लीजिएगा, क्योंकि सरसों का तेल गर्म होता है और घुटनों के जो दर्द होते हैं या फिर कहीं भी हमारी बॉडी में पेन होता है तो उसके लिए सरसों का तेल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा आपको नहीं लेना है, बस एक से दो चम्मच ही यहाँ पर आपको ये जो सरसों का तेल है इसको लेना है और इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लेके चलते हैं इसको गैस की तरफ। अब दोस्तों इन सारी चीज़ों को हमें क्या करना है, हल्के से यहाँ पर भून लेना है, जिससे कि जो अदरक है, हल्दी है, वो अच्छे से यहाँ पर भुन जाए। तो लगभग एक से दो मिनट ही आपको लगेगा और सारी चीज़ें बहुत अच्छे से भुन जाएंगी। इसको हमें काला बिल्कुल भी नहीं करना है, बस हल्के से इसको अच्छे से भून लेना है, ठीक है। जैसे हम सब्जी वगैरह के लिए मसाला वगैरह भूनते हैं ना, सेम उसी तरह से इसको भूनना है। अब देखिए गैस को मैंने बंद कर दिया है। ये हमारी पहली रेमेडी बनके तैयार हो गई है। इसको हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। और दूसरी रेमेडी को तैयार करने के लिए यहाँ देखिए एक कढ़ाई में आपको लेना है पानी, और जो हमने सिलबट्टे पे थोड़ी हल्दी पीस के रखी थी ना, बस वही हमें लेना है और इस पानी के अंदर इस तरह से डाल देनी है और अच्छे से पानी को हमें क्या करना है, गर्म कर लेना है। इस पानी के साथ ही हम यहाँ पर एक चीज़ और डालने वाले हैं जो कि आपकी बंद नसों को खोल देगा, पैरों में जितने भी दर्द है उसको खींच कर बाहर निकाल देगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर लिया है फिटकरी। जी हाँ, आपने सुना होगा जब हम बचपन में कहीं गिर जाते थे, पैर में मोच आ जाती थी, चोट आ जाती थी, तो हमारी मम्मी दादी नानी इस तरह से पानी की सिकाई करती थी फिटकरी डाल के। जी हाँ, देखिए इस तरह से आपको मार्केट में ये मिल जाएगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है, एक छोटा सा टुकड़ा ही आपको यहाँ पर चाहिए होगा। बस हमें क्या करना है, इस पानी के अंदर इसको डाल देना है और अच्छे से उसको घुल जाने देना है। और इस पानी को हमें इतना गर्म करना है जितना कि हम सह पाएँ। तो देखिए यहाँ पर एक बड़ा सा टब आपको ले लेना है और जो हमने पानी यहाँ पर गर्म किया था उसको क्या करना है, इस टब के अंदर आपको डाल देना है। इसी के साथ ही यहाँ पर मैंने थोड़ा गर्म पानी और लिया है और उसको भी क्या करा है, इस पानी के अंदर अच्छे से मिक्स कर दिया है। मतलब इतना पानी हमें चाहिए कि हमारे जो पैर है वो अच्छे से इसके अंदर डूब सके। अब देखिए आपको क्या करना है, इस तरह से अपने पैरों को इस पानी के अंदर डाल देना है और डालकर इसी तरह से आपको बैठ जाना है। आराम से बैठ जाइएगा किसी भी कुर्सी वगैरह के ऊपर। इससे क्या होगा दोस्तों, धीरे धीरे इसका सेक आपको मिलेगा। और अगर आपकी फटी एड़ियां हैं, अगर आपके पैरों में बहुत ज़्यादा जलन होती है या फिर आपके तलवों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, पैर बिल्कुल ज़मीन पे नहीं रखा जाता, तो आप देखेंगे एक ही बार में आपको इतना बढ़िया जादुई तरीके से असर महसूस होगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे कि ये रेमेडी मुझे पहले क्यों नहीं पता थी। इतनी पावरफुल रेमेडी आज मैंने आपके साथ शेयर की है।
इस तरह से देखिए आपको पैरों को हल्के हल्के से चलाते रहना है, जिससे कि अच्छे से सिकाई आपकी होती रहे। तो यहाँ पर ये देखिए पंजों को इस तरह से आपको चलाना है। ये देखिए इससे क्या होगा, इससे एक एक्सरसाइज होगी जो हमारे पैरों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे आपके पैरों में जो दर्द रहता है, घुटनों में जो दर्द रहता है, वो आप देखेंगे बहुत ही आसानी से बिना किसी दवाई के आप घर बैठे इस रेमेडी के द्वारा ख़त्म कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से लगातार जब तक आपका पानी ठंडा नहीं हो जाता, आपको ना पैरों को इस तरह से इसमें डालकर इस तरह से देखिए धीरे धीरे चलाते रहना है। जब आपका पानी पूरी तरह से ठंडा हो जाए, इसका सेंक लगना बंद हो जाए, तब आप क्या कीजिए, अपने पैरों को बाहर निकाल लीजिए। इसके बाद मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगी, जो हमने पहले रेमेडी तैयार की थी ना, उसको आपको किस तरह से यूज़ करना है। तो दोस्तों जो रेमेडी हमने पहले तैयार की थी वो भी पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है और आपको क्या करना है, इस तरह से जो हमने पेस्ट तैयार किया है उसको लेना है और अपने घुटने पर अच्छे से इस तरह से धीरे धीरे हल्के हाथों से दबाव डालते हुए इस तरह से इसकी मालिश करनी है। इससे क्या होगा, इसमें जो जो चीज़ें हमने इसके अंदर ऐड की हैं वो सारी की सारी आपके घुटने के अंदर अंदर तक जाएंगी और जितनी भी सूजन वगैरह है उसको क्या करेंगी ना, धीरे धीरे करके ये ख़त्म कर देंगी। बहुत ही ज़्यादा पावरफुल ये हमारा तेल बन के तैयार हो गया है, बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। घुटनों में जितना भी पानी होगा आप देखेंगे इसके इस्तेमाल से धीरे धीरे जो पानी है वो ख़त्म हो जाएगा, जो गैप आ गया है घुटनों में वो भी ख़त्म हो जाएगा। साथ ही आपको जो चलने में परेशानी होती थी, जब भी उठते थे तो कट कट की आवाज़ आती थी, वो कट कट की आवाज़ भी आना बंद हो जाएगी। और जब दोस्तों आप इस तरह से इस तेल को लगाए ना, तो हल्के हल्के हाथों से इस तरह से देखिए आपको मालिश करनी है, मतलब थोड़ा सा इस तरह की एक्सरसाइज आपको अपने घुटने पे देनी है, जिससे कि आपका जो दर्द है वो आप देखेंगे पहली बार में ऐसा छूमंतर हो जाएगा जैसे कभी था ही नहीं। और देखिए जब आप मालिश कर लें तो जो हल्दी है और जो अदरक का पेस्ट हमने तैयार किया है, इस तरह से आपको क्या करना है, घुटने पे रखना है। इसके बाद कोई भी पुराना कपड़ा ले लीजिएगा और लेने के बाद आपको क्या करना है, अच्छे से अपने घुटने को यहाँ पर कवर कर लेना है। अगर आपके पास टाइम है तो इस रेमेडी को लगाकर आप पूरी रात के लिए छोड़ दीजिएगा। सुबह आप देखेंगे काफ़ी हद तक आपकी सूजन कम हो जाएगी, दर्द में आपको बहुत ही ज़्यादा आराम महसूस होगा। अच्छे रिजल्ट के लिए लगभग सप्ते में दो से तीन बार इस रेमेडी को आप ज़रूर से यूज़ करें। बिल्कुल इसी तरह से जो हमारे तलवों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, तो ये जो अदरक वगैरह हमने तेल में भूनी है इसको आप अपने तलवों पर भी लगा सकते हैं। और इसकी मालिश आप तब तक कीजिएगा जब तक आपके तलवे में ना ये अच्छे से समा ना जाए। थोड़ी देर में देखेंगे जितना का जितना तेल होगा वो आपका तलवा अच्छे से अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा। तो ये देखिए इसे पाँच मिनट मुझे करते हुए हो गया है और आप देख सकते हैं सारा का सारा तेल इसके अंदर चला गया है। बहुत ही पावरफुल है ये और बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट आपको पहली बार में ही देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही अच्छी रेमेडी है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर कीजिएगा। और अगर आपके पास टाइम है तो दोनों रेमेडी करके देखिएगा, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे। और टाइम नहीं है तो कोई एक रेमेडी भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, भूलिएगा मत। कुछ भी पूछना है तो कमेंट कर सकते हैं। तो कल फिर से मिलेंगे दोस्तों एक नई रेमेडी के साथ। धन्यवाद।